आज इंडिया के अंदर इलेक्ट्रिक स्कूटर तो काफ़ी सारे अवेलेबल भी है और काफ़ी सारे लोग इलेक्ट्रिक स्कूटर की बात करते हैं, लेकिन इलेक्ट्रिक बाइक्स का क्या, जिनको भी आज इलेक्ट्रिक बाइक्स लेनी है उनके लिए ज़्यादा ऑप्शंस अवेलेबल नहीं है। लेकिन रिसेंटली जब ये ओला ने अपने आठ इलेक्ट्रिक बाइक लॉन्च की है उसके बाद हाँ ऑप्शंस नजर आते हैं कि यार कुछ ऑप्शंस और भी हमारे सामने आए हैं। तो आज हम बात करने वाले हैं वो टॉप फाइव इलेक्ट्रिक बाइक्स के बारे में जो कि आपके लिए आज की डेट में अवेलेबल है परचेजिंग के लिए या फिर बुकिंग के लिए, जिनको आप अगर आज लेना चाहते हो तो ले सकते हो। तो वो टॉप फाइव इलेक्ट्रिक बाइक्स कौन सी है वो सारे चीज़ें आज आपको बताने वाला हूँ। पांचों ही इलेक्ट्रिक बाइक्स के बारे में डिटेल में कंपैरिजन करने वाले हैं ताकि आपके माइंड से इलेक्ट्रिक बाइक को लेकर जो कंफ्यूजन है वो सारे दूर हो जाए। अपन कंपैरिजन करते हैं प्राइस में, लुक्स में, परफॉर्मेंस के अंदर, ओवरऑल एक एक चीज, एक एक बारीक बारीक पॉइंट के बारे में अपन डिटेल में बात करते हैं ताकि आपके माइंड से सारे कंफ्यूजन ईजिली दूर हो जाए। देखो, सबसे पहले बात करें लोएस्ट प्राइस से, तो लोएस्ट प्राइस पे जो आती है वो आती है ओला की रोस्टर एक्स। वैसे तो ola roadster एक्स के अंदर भी तीन वेरिएंट है, लेकिन हम बात करने वाले हैं three point five kilowatt battery pack variant के बारे में, क्योंकि ये रियल में प्राइस वर्थ it है और रियल में आपको मतलब जितनी वैल्यू है वो प्रोवाइड करता है, जितना पैसा खर्च कर रहे हो उसकी वैल्यू प्रोवाइड करता है। अब 3.5 किलोवाट बैटरी पैक, इसके अंदर आपको जो है ना रेंज अप्रोक्सीमेटली मिल जाती है, मतलब आईडी से तो 160 किलोमीटर के आसपास है, लेकिन रियल में आके 135 140 के आसपास देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे आपको मोटर मिल जाती है पीएमएसएम मोटर, जिसकी पीक पावर 11 किलोवाट की है और टॉप स्पीड निकल के आ जाती है लगभग 117 किलोमीटर की और जीरो टू फोर्टी जाने में लगते हैं सिर्फ 2.8 सेकेंड। यहाँ पे आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर जो है सेगमेंटेड देखने को मिलने वाला है, नॉन टच डिस्प्ले होने वाला है, स्मार्ट फंक्शन बिल्कुल नहीं होने वाले हैं। मोड जो है वो यहाँ पे आपको तीन मिलने वाले हैं, eco, normal and sport. Front में डिस्क ब्रेक, रियर में ड्रम ब्रेक और वारंटी मिलने वाली है अस्सी हज़ार किलोमीटर तक की, क्योंकि ओला प्रोवाइड करता है अस्सी हज़ार किलोमीटर की वारंटी। प्राइसिंग जो है सिर्फ पिचासी हज़ार रुपये एक्स शोरूम है, ऑन रोड आके लगभग एक लाख रुपए के आसपास पड़ने वाला है। फिर लेते हैं सेकंड नंबर पे कौन है। सेकंड नंबर पे है ओला की roadster 4.5 kilowatt battery pack. इसमें भी तीन वेरिएंट है, लेकिन 4.5 किलोवाट बैटरी पैक आपके लिए रियल वैल्यू फॉर मनी होने वाला है जिस प्राइस पॉइंट के ऊपर आ रहा है, क्योंकि इसका जो एक्स शोरूम प्राइस है वो है सिर्फ एक लाख उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। अभी यहाँ पे जो बैटरी पैक मिलता है फोर पॉइंट फाइव किलोवाट का मिलता है, जिससे एक्चुअल रेंज वो निकल के आ जाती है लगभग 170 किलोमीटर के आसपास। आईडीसी रेंज तो 190 किलोमीटर के आसपास निकल के आती है। मोटर इसके अंदर भी आपको पीएमएसएम ही मिलने वाली है, बेल्ट ड्राइव मोटर मिलने वाली है, लेकिन पीक पावर जो है वो 13 किलोवाट की होने वाली है, जो मैं आपको सारी बताने वाला हूँ। उसमें सबसे हाईएस्ट है इसकी पीक पावर और प्राइस जो है वो जस्टिफाई करता है इस पावर को। अभी इसमें जो आपको टॉप स्पीड मिलती है 126 किलोमीटर पर आवर की मिलती है और जीरो टू फोर्टी जाने में लगते हैं सिर्फ two point two second. Instrument cluster की बात करें तो सेवन इंच का यहाँ पर आपको टच डिस्प्ले देखने को मिलता है, मूव एस फाइव के साथ आने वाला है, मतलब स्मार्ट फंक्शन ऑलमोस्ट सारे ही देखने को मिलने वाले हैं। और यहाँ पे आपको जो है ना चार मोड ऑफर किए जाते हैं, eco, normal, sport and hyper. इसमें आपको फ्रंट में भी डिस्क ब्रेक मिल रहा है, रियर में भी डिस्क ब्रेक मिल रहा है और सिंगल चैनल एबीएस के साथ आता है इसका फ्रंट डिस्क ब्रेक। बात करें वारंटी की तो अस्सी हजार किलोमीटर की वारंटी ऑफर करती है ओला, तो वो इस व्हीकल के अंदर भी आपको देखने को मिलने वाली है। फिर आते हैं थर्ड नंबर पे कौन है। थर्ड नंबर पे निकल के आती है oben R O R R. Oben R O R R का एक्स शोरूम प्राइस निकल के आ जाता है लगभग एक लाख उनतीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए, जो कि अभी ऑफर चल रहा है इसकी वजह से है। अभी यहाँ पे जो आपको बैटरी पैक मिलता है वो मिलता है फोर पॉइंट फोर किलोवाट का। अभी इससे जो रेंज है वो तो एक सौ सत्तासी आईडीसी है, लेकिन एक्चुअल की बात करें तो वही 160 170 के आसपास यहाँ पे आपको निकल के आने वाली है। यहाँ पे भी आपको तीन मोड देखने को मिलते हैं, इको, नॉर्मल एंड स्पोर्ट। बात करें मोटर की तो यहाँ पे भी आपको पीएमएसएम मोटर मिलती है जिसकी पीक पावर 8 किलोवाट की है। यहाँ पे आपको जो टॉप स्पीड निकल के आने वाली है वो 100 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड निकल के आने वाली है और ये जीरो टू फोर्टी जाने में लेती है सिर्फ तीन सेकंड। यहाँ पे आपको जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है वो मिलता है सेगमेंटेड कलर्ड डिस्प्ले देखने को मिल जाता है, लेकिन हाँ नॉन टच डिस्प्ले है। स्मार्ट फंक्शन की बात करें तो वो ऑलमोस्ट इसके अंदर काफी सारे हैं, जैसे हम मैप की बात करें या फिर हम कहें ब्लूटूथ कनेक्टिविटी की बात करें, वो सारी चीजें हैं, लेकिन मोबाइल एप्लीकेशन के थ्रू। ब्रेकिंग सिस्टम की बात करें तो इसके अंदर भी आपको फ्रंट में रियर में डिस्क ब्रेक मिलता है, लेकिन एबीएस ऑप्शन नहीं मिलता है। बात करें वारंटी की तो यहाँ पे जो आपको वारंटी मिलती है तीन साल या फिर पचास हजार किलोमीटर की देखने को मिल जाती है। एंड फिर आता है फोर्थ नंबर पे जो है वो है रिवोल्ट की आर वी फोर हंड्रेड। अभी इसका एक्स शोरूम प्राइस जो है आज की डेट में तो एक लाख अट्ठाईस हज़ार रुपये है और एक लाख अट्ठाईस हज़ार रुपये के हिसाब से जितने इनके शोरूम्स अवेलेबल है, जितनी मतलब फास्ट अवेलेबिलिटी है उसके हिसाब से ये मुझे लगता है ठीक है अगर किसी को बाइक लेनी है तो। अभी यहाँ पे जो बैटरी बैक मिलता है वो मिलता है three point two four kilowatt hour का। अभी यहाँ पे जो इससे रेंज निकल के आती है वो लगभग एक सौ पचास किलोमीटर कंपनी बताती है, मेरा मानना है एक सौ तीस, एक सौ पैंतीस के आसपास निकल के आ जाएगी। और इसमें जो मोटर लगी हुई है इसमें भी बेल्ट ड्राइव मोटर ही है, पीएमएसएम मोटर ही है, जिसकी पीक पावर निकल के आ जाती है थ्री किलोवाट की। और यहाँ जो टॉप स्पीड निकल के आती है वो निकल के आती है eighty five kilometre per hour की। और जीरो टू फोर्टी जाने में इसको लगता है लगभग फोर पॉइंट टू सेकेंड। यहाँ पे भी आपको तीन मोड देखने को मिल जाते हैं, इको, नॉर्मल एंड स्पोर्ट। बात करें ब्रेकिंग सिस्टम की तो यहाँ पे आपको फ्रंट में रियर में डिस्क ब्रेक मिलता है, लेकिन एबीएस नहीं मिलता है। बात करें वारंटी की तो वारंटी देखने को मिलती है पांच साल या फिर पचहत्तर हजार किलोमीटर की। अब इसमें स्मार्ट फंक्शन है या नहीं, इसमें भी स्मार्ट फंक्शन है, लेकिन इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर जो है वो आपको ब्लैक एंड व्हाइट देखने को मिलने वाला है, सेगमेंटेड ही मिलने वाला है, काफी छोटा सा है। लेकिन स्मार्ट फंक्शन जो है वो मोबाइल के थ्रू आपको सारे देखने को मिल जाते हैं, मोबाइल से ही आप व्हीकल को स्टार्ट भी कर सकते हो। तो ओवरऑल मोबाइल फंक्शनलिटी इसके अंदर भी आपको लगभग सारी ही देखने को मिलती है। तो ये तो हो गई वो टॉप फोर बाइक जो कि आज की डेट में आप बुक कर सकते हो या फिर परचेज कर सकते हो। अभी इसके बाद आज आपको मैं बताता हूँ कि और भी कौन-कौन सी बाइक्स है, जैसे matter aera है जिसके आने का अभी तक ना कुछ अता पता ठिकाना नहीं है कि ये कब तक आएगी। टेस्ट राइड कर दी थी, लेकिन उसके बाद जिन्होंने पेमेंट बुक कर रखी थी उनको पेमेंट रिफंड हो गया, मैंने भी बुक की थी मेरे को भी रिफंड हो गया। और भी काफ़ी सारी इलेक्ट्रिक बाइक्स है जैसे tork की kratos r थी, ये अब डिसकंटिन्यू हो गई है। तो अभी फ़िलहाल के लिए ये चार ही बाइक्स है जो कि आपको आज मार्केट के अंदर मतलब ये कह सकते हैं कि अवेलेबल है बुकिंग के लिए या फिर परचेजिंग के लिए। अब matter aera के अंदर क्या था कि यहाँ पे आपको गियर सिस्टम भी मिल रहा था। इलेक्ट्रिक बाइक के अंदर फर्स्ट टाइम गियर सिस्टम मतलब इंप्लीमेंट किया था, जो कि मुझे लग रहा था यार सच में यूजफुल होने वाला है, काफ़ी सारे लोग इस व्हीकल को पसंद करेंगे, और ऐसा हुआ भी था, लेकिन वो अभी तक नहीं आई है। और एक और बाइक जो कि होने वाली है हीरो मोटोकॉर्प की तरफ से, मतलब वीडा इलेक्ट्रिक की तरफ से, और ये जो बाइक है थोड़ी मिनी बाइक हो सकती है। इसके अंदर जो टायर साइज है वो आपको लगभग पंद्रह इंच के आसपास का देखने को मिलने वाला है। तो ये डिटेल्स तो आपको समझ में आ गई होगी, लेकिन अभी आपके माइंड में कंफ्यूजन चल रहा है कि आपको कौन सी लेनी। अभी देखो लुक्स की मैंने बात नहीं कही, लेकिन लुक्स के बारे में देखा जाए तो सबकी अपनी अपनी चॉइस होती है। अभी जो ओला के लुक्स है वो ओला के लुक थोड़े से फ्यूचरिस्टिक से लगते हैं, और oben rorr का जो लुक है वो थोड़ा सा क्लासिक सा लुक है, और ये भी अट्रैक्टिव है, मतलब रोड प्रेजेंस इसकी काफ़ी अच्छी है। फिर बात करें revolt R V four hundred की, तो इसका लुक इतना ज़्यादा इंप्रेसिव सा नहीं लगता है। तो यहाँ पे अगर लुक के कंपेरिजन में देखा जाए तो हाँ नो डाउट ओला जीतती है, फिर आती है oben rorr, फिर आती है revolt R V four hundred.
लेकिन अगर आप आज की डेट में लेना चाहते हो तो आपको दो ही ऑप्शन देखने को मिलते हैं। मतलब अगर आप आज ही परचेस करना चाहते हो, आज ही व्हीकल अपने हाथ में लेना चाहते हो तो oben rorr और revolt rv400 आप ले सकते हो। लेकिन अगर आप रुक सकते हो छः से आठ महीने के लिए तो आपके पास अच्छा ऑप्शन है ओला की रोस्टर का, जो कि मतलब ये कह सकते हैं जनवरी 2025 तो इन्होंने कहा है, मैं मानता हूँ मार्च अप्रैल तक आ ही जाएगी। तो इसके ऊपर भी अगर आप रुकना चाहते हो तो रुक सकते हो। तो आज के लिए अगर वैल्यू फॉर मनी बताऊँ मैं आपको, अगर आज ही परचेस करनी है तो oben rorr आपके लिए वैल्यू फॉर मनी है। और अगर आपको छः से आठ महीने बाद परचेस करनी है तो आपके लिए रियल में वैल्यू फॉर मनी है ओला की roadster 4.5 किलोमीटर बैटरी पैक। तो मुझे अब उम्मीद है आपके जो सारे डाउट थे इलेक्ट्रिक बाइक्स को लेके वो क्लियर हो चुके होंगे, लेकिन फिर भी कोई डाउट रह गया हो तो मुझे कमेंट करके जरूर बताना, मैं पूरी कोशिश करूंगा आपको जल्दी जल्दी रिप्लाई देने की। और इसी तरीके के और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा देना। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, ओके बाय।